दिल्ली समेत उत्तर प्रदेश और महाराष्ट्र में पकड़े गए आतंकियों का जो कनेक्शन है वो कहीं ना कहीं आईएसआई के एजेंट के रूप में की गई है और जिसके बाद बिहार के कई जिलों को रेलवे और पुलिस मुख्यालय के तरफ से अलर्ट किया गया है। कहीं ना कहीं कह सकते हैं कि बिहार से आतंकियों का कनेक्शन पहले भी देखा गया है और अभी कहीं ना कहीं बिहार के कई जो ज़िले हैं वो आतंकियों के लिए सेफ जोन भी माना जाता है। हमारे साथ ही बातचीत करने के लिए रक्षा विशेषज्ञ ललन सिंह जी खुद मौजूद हैं। हम सीधे उन्हीं से बात करते हैं, जानते हैं कि कैसे देख रहे हैं आप।
देखिए, आपने जो प्रश्न किया है वो बहुत सही है। जो भारतवर्ष का आंतरिक सुरक्षा है उसमें दाऊद कनेक्शन और आईएसआई का साफ संबद्धता नजर आया है छह आतंकियों को पकड़ने के बाद, जिसमें जीशान और ओसामा जो है उनके पूछताछ में ये जानकारी मिली है कि हमारे सौ से ज़्यादा इलाके को इन्होंने रेकी किया था भारतवर्ष में, जिसमें टारगेट इनका वाइटल पॉइंट और वाइटल इंस्टॉलेशन भी था, जिसमें रेलवे और रेलवे से जुड़ी हुई जितनी भी वाइटल पॉइंट थी और रेलवे स्टेशन और मंदिर और खास खास जो हमारी इंडस्ट्री है भारत की, वो रेकी कर दी गई थी। जब इस बात की जानकारी मिली तो ये भी पता चला कि नेपाल और बांग्लादेश से आने और जाने का इन्होंने रूट को भी रेकी किया है। और सबसे बड़ी चीज़ है कि इन्होंने माना है कि बिहार हमारे हिसाब से ये अपने टारगेट के तौर पे मान चुके थे, जिसमें उत्तर प्रदेश, बिहार और राजस्थान जो कि सीमावर्ती इलाका है, और पंजाब में भी कुछ ऐसे जगह हैं जहां इन्होंने अजनाला और अमृतसर में अपना रेकी किया था। तो इसके मद्देनज़र हमारी पुलिस मुख्यालय जो है उन्होंने रेलवे को स्पेशली अलर्ट किया है कि आप अपने रेलवे स्टेशन और जितनी रेलवे संबंधित पटरियां हैं या उनके खास खास वाइटल उनके गोडाउन हैं या उनके एसेसरी जहां रखे जाते हैं, इन पे ध्यान रखी जाए। और साथ साथ पुलिस मुख्यालय ने अपने जो सीमावर्ती अंतर्राष्ट्रीय सीमा है नेपाल और बांग्लादेश के नज़दीक, उनको भी सतर्क किया है। तो ज़रूरी है कि इसके मद्देनज़र हमारी जो स्टेट एजेंसी है वो अपने सेंट्रल एजेंसी के साथ तालमेल रखे और ज़रूरत के अनुसार जहां भी सतर्कता की अधिक ज़रूरत है उस पर ध्यान रखे। लेकिन हालात इस जीशान और ओसामा के पूछताछ से बहुत बड़ी जानकारी मिली है कि बिहार भी उनके टारगेट में था और अभी हम इसमें सफल हो चुके हैं, लेकिन आगे भी इस पर सतर्क रहना निहायत जरूरी है।
बिहार में विगत कुछ दिनों पहले कई बम ब्लास्ट भी हुए, कई लोग गिरफ्तार भी हुए हैं। दरभंगा ब्लास्ट मामले में जो आतंकी गिरफ्तार हुआ था उसको उससे भी पूछताछ एनआईए कर रही, रिमांड पे लिए। तो क्या लगता है कि उससे पूछताछ के दौरान अभी जो आतंकी मिले हैं उनसे कनेक्शन मिल सकता है?
देखिए, आपने बहुत सही कहा। पहले आज से कुछ महीने पहले बंका हो, दरभंगा रेलवे स्टेशन हो और सारण के इलाके में और सीमावर्ती इलाके में भी हिजबुल मुजाहिदीन के भी बहुत लोग पकड़े गए थे। और जो जम्मू से पिस्टल के कनेक्शन में कुछ दो जावेद और लड़के पकड़े गए थे। इन सभी पूछताछ करने के बाद और धीरे धीरे ये जो छः हमारे दाऊद कनेक्शन के जो आतंकी पकड़े गए हैं और जो महाराष्ट्र में जो जावेद पकड़ा गया है, उससे इतनी बड़ी इंफॉर्मेशन मिली है कि दाऊद का हवाला के थ्रू पैसे मिल रहे थे और हथियारों की उसकी जिम्मेदारी थी जो लगातार पूरे भारत में वो अपने स्लीपर सेल को पहुंचाने की कोशिश कर रहा था और ड्रोन से भी जो पंजाब के अंदर और जम्मू के अंदर गिराए गए थे, वो सभी अपने स्लीपर सेल को मुहैया कराकर भारत के अंदर इतनी बड़ी एक अपना आतंकी हमले कराते और जो दुनिया में भारत में एक ऐसा दहशत दहशत फैलता कि ये नाइन इलेवन के जैसा होता। लेकिन कसाब टू मॉडल जो है वो नाकामयाब हो गया हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस के चौकसी से। लेकिन बिहार एक ऐसा जगह हो चुका है जिसको आप मान लीजिए कि ये सीमावर्ती नेपाल और बांग्लादेश का सुगम रास्ते में पड़ रहा है और एलओसी बहुत सख्त है, तो मान के चलिए कि हमारी जो बिहार और नेपाल की जो अंतर्राष्ट्रीय बॉर्डर है इस पे चौकसी एसएसबी के साथ हमारी राज्य की भी होनी चाहिए। और मैं आपको बताना चाहूँगा, बेऊर में जो दरभंगा रेलवे कांड से रिलेटेड दो आतंकी कफील और ये थे, इनको भी कल रिमांड में एनआईए ने ले लिया है और उनको दिल्ली ले जा रही है, जिससे कि और भी जानकारी और मॉडल जो दाऊद का है उसके साथ इनका कोई कनेक्शन है कि नहीं, इसके बारे में भी जानकारी लेंगे।
तो बिल्कुल साफ तौर पे बिहार कहीं ना कहीं आतंकियों के लिए सेफ जोन मानने जाने लगा है और जिस तरह से एनआईए ने दरभंगा ब्लास्ट मामले के दो आतंकियों को रिमांड पर लेकर पूछताछ की करने का जो आ, मिला है उन्हें, उससे कहीं ना कहीं जो छह आतंकी गिरफ्तार हुए हैं उनसे पूछताछ में कुछ अहम सुराग एनआईए को मिल सकता है। फिलहाल पटना सिटी भारत के लिए राहुल सिंह।